हर हर महादेव। देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनवा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहनों के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहना, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। आधी नहीं, आधी सुनने में शिवगुरु का अपमानित होती है, पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। एक राजा थे, बहुत बड़े राजा थे, बहुत बड़े राजा, उनका बहुत बड़ा राज था, बहुत बड़ा राज था। और राजा साहब 6 शादी किए थे, लेकिन उनका एक भी संतान नहीं था, संतान नहीं था। राजा बहुत दुखी रहते थे कि मेरा एक भी संतान नहीं है, क्या कारण है कि जो मेरा संतान नहीं है, ये तो मेरा पूर्विला का चूक होगा तब तो मेरा संतान नहीं है। ये जो राजा साहब थे वो अपने गुरु को बुलाए, बहुत पूर्वजों के जो गुरु थे वो उनको बुलाए। गांव वाले बोले कि गुरु महाराज पुरोहित को बुलाइए राजा साहब, और आपको वेद पुराण देखेंगे और कहेंगे कि क्या कारण है जो आपका संतान नहीं हो रहा है। ये जो राजा थे वो बुलाए गुरु पुरोहित को, और गुरु पुरोहित को बुला के मान आदर से अपना घर में बैठाए, भोजन करवाए, और भोजन कराकर और कहें कि महाराज मेरा किस्मत देखिए क्या है, जो हम 6 शादी कर चुके हैं और मेरा एक भी संतान नहीं है, क्या कारण है। ये कहने लगे। गुरु पुरोहित उनका पोथी पतरा उलट के देखने लगे, उनका भविष्य देखने लगे, तो कहने लगे कि राजा साहब एक शादी आप और कीजिए तब आपका संतान हो जाएगा। बोले कि तो ठीक है, एक शादी और कर लेंगे। राजा साहब उसी दिन नगर में फैला दिए कि भाई हम एक शादी और करेंगे, एक शादी और करेंगे तो मेरा संतान हो जाएगा, इससे बड़ा क्या खुशी है, एक शादी हम और कर लेंगे। राजा साहब 7वां शादी कर चुके। जो 7वां शादी कर लिए तो उनकी जो 7वीं रानी आई तो बहुत सुंदर थी, बहुत सुंदर, वो 6 रानी से अधिक सुंदर थी। वो जो 7वीं रानी थी वो आई तो जब उसका गृह प्रवेश हुआ तो अपने 6 रानियों से, सौतन से बोली कि दीदी जी सबसे पहले हम चरण छुएंगे शंकर भगवान जी का, क्या शंकर भगवान जी का मंदिर है घर में? वो 6 रानी जो थी वो कहने लगी, सौतन शंकर भगवान जी से क्या मतलब, हम नहीं जानते शंकर भगवान का क्या होता है। शंकर भगवान, अगर जो तू शंकर भगवान के जपोगी तो तुम्हारा साथ छोड़ देंगे, हम छो एक तरफ रहेंगे और तुम्हारा साथ नहीं देंगे। ये बोली, दीदी जी यदि आप कुछ भी कहें लेकिन सबसे पहले हम शंकर भगवान के स्थान पे जाएंगे, उनका चरण छुएंगे। इसका जो पति थे राजा, बोले कोई बात नहीं, चलिए आपको हम ले चलते हैं भगवान जी के चरण में। वो जो राजा थे उनका घर में मंदिर था, तो मंदिर में ले जाकर और उन्हें चरण छुआए। ये जाके और भगवान से बोली कि हे भगवान, ये जो मेरे पति हैं पहले से 6 शादी कर चुके हैं और इनका एक भी संतान नहीं है, और ये संतान के लिए 7वां शादी किए हैं। यदि मेरा भी कोख सुनी रह जाएगा तो क्या फायदा। यदि संतान देना हो तो मेरा इस घर में स्थान दीजिए और नहीं तो मेरा मौत दे दीजिए, अच्छा रहेगा, हम भी सुहागन ही चल जाएंगे खुशी खुशी। जो माता पार्वती थे वो शंकर भगवान को कहने लगे कि देखिए ये जो राजा की पत्नी है वो जिस दिन आई है उसी दिन मौत मांग रही है आशीर्वाद में, इसे क्या दीजिएगा आप आशीर्वाद, पहले सोच लीजिए। ये जो शंकर भगवान थे वो कहने लगे कि ये तो बहुत मुश्किलें वरदान मांग ली है, देखते हैं इसका नसीब में संतान है या नहीं। जब शंकर भगवान देखने लगे तो देख रहे हैं कि इसका नसीब में तो, राजा का नसीब में संतान है, संतान होगा। शंकर भगवान बोले कि नहीं, संतान इसका होगा, एक पुत्र इसका नसीब में है। शंकर भगवान वरदान दे दिए उसको। वो जो लड़की थी वहां से चरण छूकर अंदर गई राजा के साथ। राजा के साथ गृह प्रवेश की, जो भी विधि व्यवहार था वो सारी विधि व्यवहार करते हुए और अपना रसोई में चली गई। खाना बनाई, सारी काम की, सब रानियों उससे अलग होकर रहने लगी। 6 रानी थी, वो इस रानी से कोई भी बात नहीं करने लगी, क्योंकि ये जो रानी थी, छोटी वाली रानी, सातवीं रानी राजा के, वो सातवीं रानी राजा के जो थी वो प्रतिदिन उठकर और सबसे पहले झाड़ू लगाकर और शंकर भगवान के मंदिर जाती थी स्नान करके और पूजा करती थी, जाप करती थी और शंकर भगवान के भजन करती थी। जब ये भजन करने लगती थी तो जो सौतन थी राजा की छह रानी, वो अपना कान मुन मुन कर और एक तरफ बैठ जाते थे ऊपर जाकर महल पे, और कहते थे कि पता नहीं ये क्या जानती है, क्या करती है, ये भचर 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 करती है जाके मंदिर में, हमें इसका व्यवहार पसंद नहीं है। अपने राजा से कहती, राजा साहब इसका व्यवहार हमें पसंद नहीं, इसका त्याग कर दीजिए, इसको निकाल दीजिए घर से। लेकिन राजा साहब कहते थे कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जैसे आप छह को लाए हैं उसी तरह उसे भी लाए हैं, तो मेरा वो भी रानी है, हम उसका त्याग कैसे कर सकते हैं, नहीं। लेकिन 1 से 2 महीना 3 महीना हुआ तो वो जो 7वीं रानी थी राजा की, वो गर्भवती रह गई। जब गर्भवती रह गई तो राजा से अपने पति से बताई कि राजा साहब हम गर्भवती हैं, हम माँ बनने वाले हैं। ये जो राजा साहब थे वो कहने लगे कि तू माँ बनने वाली हो, तो हाँ। ये अपने 6 रानियों को बताए राजा साहब कि रानी साहब जिसे आप कहते थे कि वो भच भच करती है, पता नहीं क्या जानती है, आज वो माँ बनने वाली है, इसका स्कूल का बारिश देने वाली है, बताइए मेरा रोशन हो जाएगा ज़िंदगी, मेरा घर में खुशहाल आ जाएगा, कितना अच्छा लगेगा। ये जो छवो रानी थी वो जलने लगी, जलने लगी और इसको से बहुत काम करवाने लगी। राजा जितना व्यवस्था करते थे इसके लिए उतना ही इन लोग ये दुख देती थी। कहीं पर घी गिराती थी तो कहीं सरसों तेल गिरा देती थी, कहीं पर ऊंच नीच गड्ढे कर देती थी, इसको रस्सी से फंसा के गिरा देती थी। लेकिन माता पार्वती जो थे वो हरदम इसके माता की तरह हाथ पकड़ के इसको उठा ले लेते थे और इसका बच्चा जो था उसे कुछ नहीं होने देते थे। वो छो सौतन जो थी उसको लगता था इसका गर्भ जो है वो ख़त्म हो जाएगा तो राजा इसको छोड़ देंगे, त्याग कर देंगे और इसको हम लोग कुछ भी कह देंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, कुछ भी नहीं हुआ और राजा साहब ही खुशी खुशी इसको मान मर्यादा से रखे रहे। जब 9वां महीना आया तो इसे तकलीफ होने लगा। ये राजा साहब को खबर भेजाया दाई के हाथे कि जाओ दाई बोल दो कि जो रानी जो हैं वो बहुत तकलीफ में हैं, आपको घर पे बुला रहे हैं। लेकिन जो दाई थी वो दाई राजा के पास नहीं जाकर छो रानी के बता दी कि रानी साहब वो जो छोटी वाली रानी हैं उन्हें तो बहुत आज तकलीफ हो रहा है, वो बहुत बेचैन हैं, लगता है उनका बच्चा होगा। ये जो छो रानी थी वो बोली कि सुनो, हम तुम्हें बहुत धन देंगे, बहुत धन देंगे, लेकिन तूने मेरा एक काम कर दो। ये जो दासी थी वो बोली क्या क्या काम करें? बोले इसका जो बच्चा होगा वो बच्चा चाहे लड़का हो या लड़की मेरे हाथों सौंप देना और एक बंदरिया का बच्चा ले जाकर धर देना। वो जो छह रानी थी वो किसी से एक बंदरिया का बच्चा मंगा ली, बंदरिया का बच्चा मंगा ली और उसका बच्चा हो गया। राजा साहब नहीं आए, राजा साहब का पता नहीं था। ये इसका बच्चा को दाई हटा ली और बंदरिया को धर दी, बंदरिया का बच्चा का धर दी और बच्चा को लाके छह रानिया का हाथ में सौंप दी। राजा को पता चला ये लड़की, ये जो सातवीं रानी थी वो देखने लगी तो देख रही है कि अरे मेरा उधर से बंदरिया पैदा लिया है, हे भगवान ये आपने क्या किए, मेरा दिए भी तो एक बंदरिया दिए, हे शंकर भगवान आप कैसी लीला रचे हैं। <clears throat> राजा साहब को पता चला कि मेरा जो सातवीं रानी थी वो एक बंदरिया का जन्म दी है। राजा साहब बहुत क्रोधित हुए, बहुत क्रोधित हुए और घर आए तो रानी उनको बोलने लगी कि देखिए राजा साहब, मेरा तो संतान नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, लेकिन आपका वो जो सातवीं रानी है वो तो बंदरिया का जन्म दी है। उसमें से जो बड़ी रानी थी, सबसे बड़ी रानी, वो जाकर बच्चा को जंगल में छोड़ दी थी, जंगल में छोड़ दी थी, एक पीपल के वृक्ष के नीचे उस बच्चा को छोड़ दी थी। जब पीपल के नीचे वृक्ष के पास छोड़ दी थी तो वहाँ पीपल पे जो छत्तीसों मुनि देवता विराज रहे थे उस बच्चा को रक्षा कर दिए, बच्चा को रक्षा कर दिए और पीपल के पत्ता से पानी टपकने लगा, पानी टपकने लगा और जैसी बच्चा रोता था तो उसका मुख में पानी जाता था, जल जाता था, बच्चा उससे जी गया और उस किसी भी तकलीफ में नहीं पड़ा बच्चा, और जल पीकर ही बच्चा स्वस्थ रहा। यहाँ पर राजा साहब और छह रानी मिलकर ये सातवीं रानी को घर से निकाल दिए कि तूने बंदरिया को जन्म दिया है तो मेरा घर में कोई जगह नहीं है। ये जो सातवीं रानी थी वो घर से निकल गई और निकल के और चली गई, चली गई तो ठीक उसी जंगल में चल गई। उसी जंगल में जाते जाते इसका भी समय लग गया, समय लग गया तो जाकर बेचारी जंगल में रहने लगी, अपना शाम बिता ली। शाम बिता ली, जब सुबह हुआ तो ये जंगल में घूमने लगी कि हे महाराज, हे शंकर भगवान महाराज, जैसे आप वन में रहते हैं माता पार्वती को लेकर, उसी तरह आज हमें वन में अकेले भेज दिए। हे श्री राम जी, आप तो वन में गए थे तो माता सीता को लेकर गए थे, साथ में आपके भाई लक्ष्मण भी थे, लेकिन मेरा क्या वनवास है जो हम अकेले घूम रहे हैं इस वन में? हम क्या कसूर किए, इसमें क्या कारण हो सकता है?
हे कृष्णा जी, आप तो रास रचाते हैं तो अपने गोपियों के साथ जाते हैं, लेकिन हम वन में क्या कष्ट, क्या कर्तव्य किए हैं, गलती किए हैं जो अकेले हम घूम रहे हैं। सारी देवी देवताओं को बेचारी आराधना करने लगी, आराधना करने लगी और घूमने लगी। तो घूमते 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 एक बच्चा का रुलाई का आवाज दिया, बच्चा का रुलाई का आवाज दिया तो इसे लगा कि अरे कहीं ना कहीं तो कोई बच्चा रो रहा है। उसका आवाज इसको माया खींच के ले गया। ये बेचारी जो सातवीं रानी थी उस पीपल के वृक्ष के सामने चल बस गई। जब पीपल के वृक्ष के सामने चल गई तो देख रही है कि पीपल के पत्ता से नीचे पानी टप टप गिर रहा है बच्चा के मुख में, और बच्चा वही पीकर जीवित है। ये जो बच्चा को देखा तो जैसे सूरज चमकता है उसी तरह बच्चा का चेहरा चमक रहा था। जब रानी इस बच्चा के पास गई तो इसे लगा कि ये तो मेरा बच्चा है, ये जरूर छवो रानी का कमाल है, छवो रानी ऐसे की थी और वही बच्चा को मेरा वन में फेंक दी है और ब्रह्मदेव ने मेरा बच्चा को रख लिए हैं, शंकर भगवान जीवित करके रखे हैं, अपना जटा से पानी जल गिरा रहे हैं और मेरा बच्चा को मुख में जा रहा है। ये तो शंकर भगवान का लीला है कि मेरा बच्चा को जिया लिए हैं। ऐसा कह के और बच्चा को गोद में उठा ली और गोद में उठा ली और अपना सीने से लगाई। जब सीने से लगाई तो ये तो तुरंत माँ बनी थी, इसका दूध कहाँ जाता, भगवान तो इसके लिए आधार भेज दिए थे। बच्चा तुरंत अपना घुट घुट माँ का स्तन से दूध पीने लगा। जब पीने लगा तो ये रानी को पूरा अपने आप से हृदय से लगा कि ये मेरा ही बच्चा है, ये किसी और का बच्चा नहीं है। वो जो जिस कपड़ा में लपेटी थी वो महल का कपड़ा था, वस्त्र था, वो राजा का गमछी था, राजा का गमछी था और वही गमछी निशाना इसको हो गया, मिल गया। वो क्या की कि वो जो राजा का अंगोछी था वो सरिया के और धर दी कि इसको एक दिन राजा के प्रूफ दिखाने को लिए रहेगा, इसको रख देंगे। और ये क्या करने लगी कि वन में रहकर और बच्चे को भी अच्छी फल उल खाने लगी और फल खा के और बच्चे को पालन करने लगी, बच्चे को पालन करने लगी और अपना जीवन बिताने लगी। लेकिन कुछ दिन जब 2-4 महीने बीत गया तो इसके पास तो एक ही वस्त्र था, कुछ था भी नहीं। बेचारी क्या करती, थोड़ी थोड़ी लकड़ी तोड़कर और बाजार ले जाती। बाजार ले जाकर एक तरफ बच्चे को, एक तरफ लकड़ी, और बाजार ले जाकर बेच देती थी और बेचकर और घर ले जाती थी अपने वन में झोपड़ी के पास, और झोपड़ी में लाकर और उसे 2 पैसे मिलता था, उससे अपना जीवन व्यतीत करने लगी और अपने बच्चे को भी प्रतिपाल करने लगी। बच्चा जब धीरे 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 करके बड़ा हो गया। जब बच्चा बड़ा हो गया तो माँ को दुखी देखकर ये बहुत इसे दर्द होता था। इसे लगता था कि हम कोई काम कर लेंगे, माँ तुम अब लकड़ी मत बेचो, हमें दर्द होता है, हमें अच्छा नहीं लगता है माँ, हम कोई काम करेंगे। ये जो राजा थे वो रानी थी, वो बोली अपने पुत्र को, सातवीं रानी, कि बेटा क्या काम करोगे बताओ। बोले कि माँ जाते हैं गांव की तरफ, हो सकता है। और ये जो लड़का था इसका नाम है, जो इसको माँ थी वो सूरज रखी थी। इसको लगता था कि जैसे सूरज के प्रकाश से मेरा बेटा का चेहरा चमकता है, तो ये सूरज रख दी थी, सूरज सूरज कह के पुकारती थी। ये जो सूरज था वो चला गया गांव में नौकरी ढूंढने को लिए। नौकरी ढूंढते ढूंढते जब गांव में पहुंचा तो गांव के लोग कहने लगे कि हम लोग तो खुद गरीब हैं, जाओ राजा के पास, राजा तुम्हें कोई नौकरी देंगे। ये अपने जो इस घर में जो पिता थे इसे तो पता नहीं था कि यहाँ मेरा घर है, मेरे पिता हैं। उस नहीं के पास चला गया और जाकर बोला कि राजा साहब कोई काम मिलेगा? राजा जब इसको आवाज़ सुने तो राजा देखते के देखते रह गए और राजा को लगने लगा कि जैसे मेरा पुराना रिश्ता हो, ये बच्चा मेरा कोई है, अपना सा महसूस होने लगा। आंखों में आंसू भर आया। राजा का कोई आवाज नहीं निकला और आंखों में आंसू भर के और कहने लगे, तुम कौन हो? ये लड़का बोला, मैं सूरज हूँ, मेरी माँ वन में रहती है, लकड़ियाँ बेचती है, उसी का बेटा हूँ, मैं काम मांगने आया हूँ राजा साहब, क्या आप काम दीजिएगा? बोले राजा, हाँ हम तुम्हें काम देंगे, तुम मेरे घर नहीं भी काम करोगे तो हम बिठा के तुम्हें देंगे पैसे, लेकिन तुम मेरे घर आ जाना प्रतिदिन। ऐसा कह के और राजा साहब उसे भोजन करा दिए, भोजन करा दिए और उसे काम पर रख लिए और काम पर रख के और कुछ पैसे दे दिए। शाम में वो लड़का चला गया। लड़का चला गया, अपने माँ से बोला, माँ हम काम करके आ गए। माँ बोली, ठीक है बेटा, जाओ राशन पानी ले आओ, उससे चूल्हा जलाएंगे, भोजन करेंगे। धीरे धीरे ये लड़का प्रतिदिन काम करने लगा उस राजा के पास जाकर। सूरज राजा को बहुत प्रिय ही दोस्त बन गया था। जैसे राजा को लगता था कि कोई मेरा अपना है, तो राजा अपने पुत्र के समान इसे मानते थे, पुत्र के समान मानते थे। और राजा इसे कहते थे कि तुम अपना एक दिन मुझे घर ले चलना। ये भी बोलता था कि राजा साहब आपको हम अपना घर ले जाएंगे एक दिन, वक्त आने पर ले जाएंगे राजा साहब। मेरा भी एक झोपड़ी है, मेरी माँ रहती है जंगल में, और जंगल में ही बहुत प्रेम से मेरी माँ खाना बनाती है और जंगल में सजा कर रहती है, एक रानी की तरह मेरी माँ रहती है। ये जो राजा साहब थे वो भी सोचते थे कि ये कोई जो लड़का है अच्छे कुल से है।
ये जो लड़का था वो राजा साहब से के घर से रोज ड्यूटी करके आता था, माँ के पास रह जाता था। एक दिन राजा साहब शिकार खेलने उसी जंगल में आए, उसी जंगल में आए और शिकार खेलने लगे। शिकार खेलने लगे तो खेलते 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 दोपहर का समय में उन्हें बहुत जोरों से प्यास लग गया और उनका जो पानी था उनके पास, वो पानी गिर चुका था किसी रूप से। शंकर भगवान का लीला, पानी गिर चुका था। तो राजा साहब को याद आया कि वो लड़का जो बोला था कि मेरा घर जंगल में है, तो आज तो मैं गया भी नहीं है, उसको तो मना कर दिए थे कि आज मत आना, हम शिकार करने जाएंगे, तो चले उसी का घर ढूंढते हैं, कहाँ है उसका घर। तो राजा साहब आए और इस लड़का के घर ढूंढने लगे। जब घर ढूंढने लगे तो ढूंढते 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 इसका घर मिल गया। जब इसका घर मिल गया तो राजा साहब सूरज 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 कह के पुकारे। जब सूरज सूरज कह के पुकारे तो सूरज जो था वो निकला बाहर, बाहर निकला, बोला राजा साहब आप? तो हाँ, मुझे बहुत जोरों से प्यास लगा है, हमें पानी पिला दोगे? बोला हाँ, आपको हम पानी पिलाएंगे। इसको माँ जो थी जल्दी से कुएं से पानी निकाली, कुएं से पानी निकाली और निकाल के और बेटे को दी कि जाओ राजा साहब को पानी पिला दो, जाओ, क्योंकि तुम्हारे मालिक हैं। इसे भी नहीं पता था कि मेरे पति हैं। ये जो लड़का था बहुत राजा को आदर संस्कार से बैठाया और प्रिय भाव से बैठाकर और पानी पिलाया। उसके बाद बोला राजा साहब आप तो कभी मेरे दरवाजे पे आए थे नहीं, लेकिन पहली पहली बार आए हैं, भोजन करके जाइएगा। राजा साहब बोले कोई बात नहीं, यदि आप बोले और मैं भोजन ना करूं ऐसा हो सकता है, हम भोजन करके जाएंगे। ये जो रानी थी राजा के लिए खीर बनाई, खीर बनाई और रोटी बनाई, सब्जी बनाई। राजा को ले जाकर इस सूरज भोजन दे दिया। बोले कि राजा साहब भोजन कर लीजिए। ये जो राजा साहब थे पहला निवाला लिए मुंह में और उसके बाद इनको याद आ गया कि अरे इस तरह का भोजन तो मेरी सातवीं रानी बनाती थी, मेरा इतना प्रिय खीर जो भोजन है, मेरा पसंद का भोजन मेरी रानी ही बनाती थी, ऐसा भोजन तो किसी के हाथों से हम खाए ही नहीं, लग रहा है कि वही भोजन है। और अपना हाथ को नीचे थाल में छोड़ दिए और मुंह का भोजन मुंह में ही रख कि खाएं और खाने नहीं लगे।
ये जो सूरज था वो कहने लगा, राजा साहब क्या मेरे हाथ माँ का हाथ का भोजन पसंद नहीं आया? आप एक निवाला लिए दूसरा उठा नहीं रहे हैं। ये बोला। राजा बोले, नहीं ऐसा बात नहीं है, तुम तो जानते हो कि मेरा 7 विवाह हुआ था, लेकिन मेरा संतान नहीं था किसी से। तो 7वीं रानी जो थी वो रानी मेरा भोजन इसी प्रकार बनाती थी, और ये तो लग रहा है कि मेरा वही 7वीं रानी भोजन बनाई है। बोले कि मेरी माँ का भोजन बना हुआ है। बोले कि ठीक है राजा साहब, आप भोजन कीजिए, अपना रानी को भूल जाइए। राजा साहब भोजन करके कहने लगे कि तू अपने माता से मिला दो, हम तुम्हारे पास आए हैं, अपने माता से नहीं मिलाओगे? लड़का बोला, क्यों नहीं राजा साहब। अपने माता को बुलाए लड़का, बोला, माता माता, मेरे जो राजा साहब हैं वो तुम्हें खोज रहे हैं। वो जो बेचारी थी वो आई तो बरसों बीत चुका था, इसका जंगल में आए हुए 12 साल 14 साल बीत चुका था। जब 14 साल बीत चुका था तो ये आए तो राजा को तो चिन्ह गई बेचारी, राजा को चिन्ह गई और ये राजा भी पहचान गए अपना पत्नी को। राजा पहचान गए और ये जो रानी थी उसका आँख से आंसू गिरने लगा, आँख से आंसू गिरने लगा और रोने लगी। जब रोने लगी तो राजा जो थे वो हाथ पकड़ लिए, हाथ पकड़ लिए और हाथ पकड़ के कहने लगे, आंसू पोंछ दिए। ये जो सूरज था वो चकित हो गया और कहने लगा, राजा साहब आप मेरी माँ को हाथ क्यों पकड़े, क्या कारण है जो मेरे माँ को आंसू पोंछ रहे हैं? राजा साहब कहने लगे, बेटा ये मेरी 7वीं रानी है, मेरा 7वीं रानी है, मेरा 6 रानी घर पे है और एक रानी जो है वो वन में बिता रही है तुम्हारे साथ, ये मेरा 7वीं रानी है। बोलो क्या हुआ, कैसे करके तू जंगल में रहने लगी, ये पुत्र कहाँ से लाई हो? ये कही, राजा साहब आप नहीं जानते, हम बंदरिया को जन्म नहीं दिए थे, हमने इसी पुत्र को जन्म दिए थे और देखिए अपना कपड़ा निशानी हम यही समेट को रख दिए थे, आज तक छुपा कर रखे हैं कि एक दिन राजा के पास जाएंगे और इसका निशानी दिखाएंगे और राजा को जो बारिश है, उनका कुल का रोशन है, उनका वापस एक दिन लौटा देंगे। आप मुझे स्वीकार नहीं करते, लेकिन आपका पुत्र को आपके पास हम जरूर लौटा देते। राजा साहब बोले, मुझे तो <clears throat> पता ही नहीं था मुझे, मेरे पास तो ये 4 साल से नौकरी कर रहा है, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये मेरा पुत्र है। मुझे नहीं पता था कि मेरा पुत्र है और मेरे पास नौकरी कर रहा है, एक नौकर के समान रह रहा है। लेकिन जितना दिन मेरे पास ये नौकरी किया है उतना दिन पुत्र का मान दिए हैं और पुत्र के मान करके और इसे अपना घर में जगह दिए हैं। ये लड़का भी बोला, राजा साहब यदि वो ऐसा नहीं करते तो आपके पास हम नौकर बन के नौकरी नहीं करने जाते। आप तो सचमुच में एक पुत्र के समान मुझे समझे थे, लेकिन मुझे नहीं पता था कि आप मेरे पिता हैं। राजा साहब क्या किए कि मान सम्मान से डोली का हार बुला के और अपने रानी को और अपने पुत्र को घर वापस ले गए। घर वापस ले गए और ले जाकर और धूमधाम से पूरा बाजे गाजे के साथ रानी को गिरा प्रवेश करवाए। गिरा प्रवेश करवाए पूरा धूमधाम से और जाकर और दाई से पूछे कि बताओ सच क्या है, तूने मेरा संतान को कहा क्या किया था? वो दाई नहीं तो तुम्हें काट के और गड्ढे में भर देंगे। वो जो दाई थी वो बोली, राजा साहब हमें 6 रानियों ने धन दिए थे, सोने चांदी रुपये, और वही लालच में हम इन्हें बच्चे को लाकर सौंप दिए थे, और ये क्या किए इनसे पूछिए। रानी बड़ी रानी थी, वो बोली कि हाँ राजा साहब मुझे बहुत जलन हुआ था, इसलिए हम बच्चे को वन में ले जाकर फेंक दिए थे पीपल के वृक्ष के पास। ये जो रानी थी वो सच बता दी थी अपने पति से, सातवीं रानी। जब सच बता दी थी तो ये जो राजा थे वो 6 रानी का बहुत बड़ा सजा देने को लिए आज्ञा दे दिए और बोले कि 6 रानी का महल से निकाल दो, और जैसे मेरी सातवीं रानी वन में रही उसी तरह इन लोग भी भटकेगी वन में। ये जो सातवीं रानी थी और इनका पुत्र थे, वो कहने लगे कि नहीं पतिदेव जी आप ऐसा मत कीजिए, आप रानी मेरे जो बड़े दीदी हैं उन्हें मत निकालिए, क्योंकि मुझे वनवास इतना दिन का लिखा हुआ था, मेरा जो पुत्र था उसे वन में ही पोसाना पलाना था, तो उसी तरह मेरा बच्चा पैदा लिया राजमहल में, लेकिन पला पोसा वन में। जैसे माता सीता का पुत्र वन में पैदा लिए थे और वन में पोसाए थे, लेकिन राज अपना राज सिंहासन पर अपने आए थे और अपना राज सिंहासन को स्वीकार किए थे रामचंद्र, उसी तरह आप भी अपने पुत्र को स्वीकार कीजिए और अपने सातों रानियों को स्वीकार कीजिए। और जो सातवीं रानी थी वो ऐसा करने से मना कर दी और नहीं कही कि हाँ इसे दंड दीजिए। वो राजा साहब कोई दंड नहीं दिए और ये जो 6 रानी थी वो सातवीं रानी से क्षमा मांगी, राजा से क्षमा मांगी और सब मिलजुल के रहने लगी और कहने लगी कि देखिए आप लोग भी शिव गुरु का शिष्य बन जाइए और शिव जी का पूजा कीजिए, क्योंकि हम शिव गुरु का शिष्य बनकर शिव जी का पूजा किए, उन्हें गुरु माने हैं, आप ही भी मानिए। जो सातों छह रानी थी वो भी गुरु मान ली और सुखी जीवन बिताने लगी। और 7 रानी का एक सूर्यपुत्र रह गया, सूर्यपुत्र रह गया, राजा का कुल वंश का रोशन रह गया, उनका कुल का नाम रहा। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। मैं इंस्टाग्राम पे भी हूँ और फेसबुक पे भी हूँ। मेरा इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए और फेसबुक पे फॉलो कीजिए। धन्यवाद। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।